Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about a comprehensive video about overall development in Capital Smart City uh, by March 11, 2021. इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा पहले सात से आठ मिनट में कि जो development आप रेगुलर देखते रहते हैं, ओवरसीज़ वन, ओवरसीज़ प्राइम और जो बाकी कुछ रैंडम अपडेट्स हैं development के हवाले से। उसके बाद सेवन एट मिनट ऑनवर्ड जितनी वीडियो होगी टिल फोर्टी फाइव मिनट्स उस एरिया की होगी जिसके अभी तक मैप्स लॉन्च नहीं हुए, जैसे गोल्फ कोर्स के विलास के प्रीमिसेस, जैसे ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू, जैसे Executive डिस्ट्रिक्ट टू, जैसे Harmony Park ब्लॉक और कुछ पार्ट लैंड का ऐसा है जिसके बारे में अभी आइडिया नहीं है कि एक्सपेक्टेड है कि वहाँ पे कुछ कमर्शियल एक्टिविटीज़ होंगी, बट वो लैंड भी आपको दिखाऊंगा जो बल्कि इनफैक्ट मोटरवे के दूसरी साइड पे है। एक तो जो लैंड है जो आप लाहौर से, इस्लामाबाद से लाहौर ट्रैवल करते हैं, जो लेफ़्ट साइड पे स्मार्ट सिटी की सारी लैंड है, उस हवाले से ब्रीफ करूंगा। सेकंड पार्ट में जो मोटरवे की दूसरी तरफ लैंड है जहाँ पे इस वक्त सोसाइटी अपने ऑफिस भी बना चुकी है और वहाँ पे ब्राउनिंग का काम भी कर चुकी है। इनफैक्ट जो बाकी वहाँ पे रूम्स वगैरह बने हुए हैं उन पे बोर्ड्स वगैरह जो लिखा होता है एफ डी एच वो भी लिखा हुआ है, तो जो वो development है वो पार्ट भी सेकंड पार्ट में शामिल करूँगा। इनिशियली जो अभी आप स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये लेक व्यू हाइट्स की है। लेक व्यू हाइट्स एक प्रोजेक्ट है जो overseas district one block C के सामने बन रहा है, जिसकी जिसका एरिया बनता है टेन कनाल और इसकी जो टोटल हाइट बनती है वो बनती है ग्राउंड प्लस टेन फ्लोर की। तो ये होगी लेक व्यू हाइट्स। और इसके साथ जो लेफ्ट साइड पे अगर आप लेक व्यू हाइट्स से राइट साइड जिसकी फुटेज आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, इस तरफ जाएँ तो इस तरफ आता है overseas district one block C और ब्लॉक सी से ऑनवर्ड्स डी ई एफ ये ब्लॉक्स आते हैं। और अगर लेफ़्ट साइड पे जाएं तो आता है ब्लॉक बी और ब्लॉक बी में कनाल के प्लॉट्स हैं, ए ब्लॉक आता है जिसमें दस मरला के प्लॉट्स हैं। और ब्लॉक बी के बिल्कुल ऑपोजिट साइड पे जो ग्रैंड सेंट्रल पार्क बन रहा है, ये फुटेज आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। और ग्रैंड सेंट्रल पार्क में अभी जो लेटेस्ट अपडेट है जो रिसेंट वीडियो से, वो ये है ग्रैंड सेंट्रल पार्क में जो मैस्कट्स होते हैं, जैसे एनिमल मैस्कट्स हैं, वो अभी लगा दिए गए हैं। और यहाँ पर वैसे development with in few weeks ये पार्क बनने वाला, रिकॉर्ड टाइम में बनने वाला पार्क है। जब ये कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह मैं उसकी फुटेज आपके साथ शेयर करूँगा। और ब्लॉक इस लेक व्यू हाइट्स के सामने वाली साइड पे जो बन रहे हैं वहाँ पे है अपार्टमेंट जो लेक फेसिंग होंगे। इस्लामाबाद में पहली दफ़ा ऐसी बिल्डिंग्स होंगी जो वाटर फ्रंट होंगी। इससे पहले इस्लामाबाद में किसी जगह पे भी स्मार्ट सिटी के अलावा या किसी और जगह पे भी वाटर फ्रंट बिल्डिंग नहीं बनाई गई। तो ये पहला पार्ट होगा। इसके बाद मैं आपको आगे इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं वही लेक व्यू हाइट्स की है। इसके बाद ब्लॉक सी में जो बनने वाले villas हैं उसके बारे में मैं आपको मैं गाइड करूंगा कि उनके स्टेटस, बल्कि इनफैक्ट ब्लॉक सी के जो villas हैं उनकी मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे इसकी क्यूरीज आती हैं ब्लॉक बी और ब्लॉक सी के villas के हवाले से कि वहाँ पर लेटेस्ट development क्या है रिगार्डिंग द कंस्ट्रक्शन, कि वहाँ पर कितनी कंस्ट्रक्शन हो गई है, उस हवाले से मैं इंशाल्लाह सेपरेट वीडियोज़ में उन दोनों ब्लॉक्स के हवाले से गाइड कर दूँगा। इस वक्त मेन आर वन रोड की फुटेज देख सकते हैं। मेन आर वन रोड जाके कनेक्ट करता है एक्सेस रोड टू से। इसका पुराना नाम एक्सेस रोड वन था, लेकिन अभी सोसाइटी ने सिंप्लीफाई कर दिया है। एक्सेस रोड वन वो है जो प्राइम के लेफ्ट साइड पे है, एक्सेस रोड टू वो है जो प्राइम के राइट साइड पे है। और इस एक्सेस रोड टू से आप जाते हैं टुवर्ड्स प्राइम ब्लॉक, जहाँ पे ब्लॉक एफ की प्रीमिसेस आती हैं। और इससे आगे ये जो पीछे आप साइड मेन एक्सेस रोड वन देख सकते हैं, इसकी डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि इस रोड पे अभी आज की डेट में इलेवेंथ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में यहाँ पे एसफाल्ट का काम कर दिया गया और बाकी सी कारपेटिंग काम होपफुली चंद दिनों में शुरू हो जाएगा। और इसके आगे जो ब्रिज वाली साइड से कनेक्टिंग जगह है, जहाँ पे मैंने एक रिसेंट वीडियो पोस्ट की थी अबाउट लेक व्यू ब्लॉक, जिसमें सिर्फ विलास होंगे गोल्फ कोर्स से। गोल्फ कोर्स के अंदर थ्री थाउजेंड विलास बनाए जाएंगे। अभी इस वक्त स्टेटस ये है गोल्फ कोर्स के साथ कि गोल्फ कोर्स के सामने वाली साइड पे जो रिवर है, उस रिवर के अंदर जो एक आप कह लें कि वॉल बननी है, जो रिटेनिंग वॉल होगी, जैसे रिवर के लेफ्ट साइड और राइट साइड पे दोनों तरफ कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, उस रिटेनिंग वॉल पे काम हो रहा है। और गोल्फ कोर्स के अंदर जो होल नंबर एट और होल नंबर नाइन है, वहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन का काम या उनकी लेवलिंग या डेवलपमेंट का काम काफ़ी स्पीड से जा रहा है। उसकी मैं फुटेज जाके शामिल करता हूँ। गोल्फ कोर्स की इंपॉर्टेंस ये है कि गोल्फ कोर्स से अभी इसमें कुछ भी चीज़ें लॉन्च नहीं की गई, ना गोल्फ कोर्स के विलास लॉन्च किए गए हैं, ना गोल्फ कोर्स के अंदर वैसे कोई चीज़ लॉन्च की गई है या अपार्टमेंट्स। फिर भी गोल्फ कोर्स की डेवलपमेंट का स्टेटस अभी आपके सामने है कि गोल्फ कोर्स में अभी डेवलपमेंट इस पेस से हो रही है कि उसके जो मॉडल विलास हैं जो ब्लॉक ए में बन रहे हैं, उनमें जो पंद्रह लाख मरला का विला उसकी तो फिनिशिंग का काम भी तकरीबन ख़त्म हो गया है, और जो कनाल का विला उसकी फिनिशिंग का काम हो रहा है, और जो nine point three, nine point three मरला के दो विलास हैं उनकी तकरीबन फिनिशिंग का काम चल रहा है। तो ये स्टेटस है पिछले सात से आठ महीने में बनने वाले उन मॉडल विलास का। गोल्फ कोर्स का स्टेटस ये है कि गोल्फ कोर्स के अंदर इस वक्त जो गोल्फ कोर्स के अंदर होल नंबर एट या नाइन है, मैं अभी आपको गोल्फ कोर्स का एग्जैक्ट मैप लॉन्च नहीं हुआ, लेकिन जो ओवरसीज़ प्राइम का मैप लॉन्च हुआ था उसमें कुछ पार्ट इसका नज़र आ रहा था, तो मैं आपको उसी पार्ट के बारे से गाइड कर सकता हूँ क्योंकि बाकियों का मैप मेरे पास अवेलेबल नहीं है। इस वीडियो में आगे जाके मैं जो चीज़ें शामिल करूँगा वो अभी उनका मैप लॉन्च नहीं हुआ। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ओवरसीज़ टू में या Executive टू में या Harmony Park ब्लॉक में भी मैप लॉन्च नहीं किया गया, वहाँ पे लैंड के मसले हैं इस तरह के, या लैंड एक्वायरिंग चल रही है इस तरह के मसले मसाइल। ओवरसीज़ टू या Executive टू में जितने भी प्लॉट्स आएंगे उस लिहाज से देखा जाए तो उसे तकरीबन ट्रिपल लैंड ऑलरेडी एक्वायर्ड है। लैंड एक्वायरिंग का सिलसिला सोसाइटी का अगले चार साल, पाँच साल, छः साल चलता रहेगा। रीज़न उसकी ये है कि बहुत सारे मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको छोटे से एग्जांपल देता हूँ कि इस वक्त ट्वेंटी थ्री बिल्डिंग्स हैं जो एस पी डी को एरिया दिया गया है। एस पी डी यानी कि पाकिस्तान के एटॉमिक एनर्जी कमीशन के जो ऑफिसर्स होंगे उनको एरिया दिया गया है, तो उसके लिए भी ट्वेंटी थ्री बिल्डिंग्स बनानी है तो उनको लैंड दी जाना। इस तरह डिफरेंट प्रोजेक्ट्स होंगे जो इस रेजिडेंशियल पार्ट से हट के होंगे। रेजिडेंशियल पार्ट में जो जो मेन चीज़ें आती हैं वो ये आती हैं कि वहाँ पे जितने लिविंग वाले प्लॉट्स हैं उनकी कंस्ट्रक्शन जिनको सेल किया गया है। तो अगर मैं काउंट करूँ टोटल रेजिडेंशियल अम्यूनिटीज़ जो रेजिडेंशियल प्लॉट्स बेचे गए हैं overseas one executive one, overseas two executive two, overseas prime, Harmony Park block, तो वो टोटल सोसाइटी के एरिया के शायद ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट बनते हैं जो टोटल प्रीमिसेस हैं। बाकी एरियाज़ पे जैसे बहुत सारे हाई राइज कमर्शियल भी आएंगे, ट्वेंटी कनाल के फोर कनाल से लेकर ट्वेंटी कनाल तक या इससे ज़्यादा भी। इसके अलावा मल्टीपल स्टोरी बिल्डिंग्स आएंगी जो अपार्टमेंट बिल्डिंग जिसकी मैंने अभी थ्री ट्वेंटी थ्री बिल्डिंग्स की अभी आपको एग्जांपल दी है कि स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीजन एस पी डी उनकी ट्वेंटी थ्री बिल्डिंग्स होंगी। तो इस तरह डिफरेंट कंपनीज यहाँ पे अपने हाई राइज अपार्टमेंट्स भी बनाएंगी, तो वो प्रोजेक्ट्स मेन प्रोजेक्ट्स होंगे।
बाकी अभी जो स्क्रीन फुटेज देख रहे हैं ये है गोल्फ कोर्स की फुटेज, और गोल्फ कोर्स में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि गोल्फ कोर्स के अंदर hole number eight and hole number nine जिसकी डेवलपमेंट अभी आपके सामने है। अभी सिर्फ ब्राउनिंग का काम और कुछ जो लेआउट प्लान होता है उसको सीधा किया गया है। बाकी इसके बाद सेकंड पार्ट में इस पर ग्रीनरी वगैरह जो इंस्टॉल की जाती है और बाकी चीज़ें होंगी वो इंस्टॉल की जाएंगी। जो गोल्फ कोर्स के अंदर वॉकिंग ट्रैक हैं वो आपकी उनकी विजिबिलिटी अब तक है। इनफैक्ट वहाँ पे जो स्ट्रीट लाइट्स के पोल्स लगने होते हैं वो भी लग गए हैं। ये भी पिछले एक हफ्ते दस दिन के दौरान हुआ है, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैं साइट पर रिकॉर्डिंग करने गया था, मैंने ओवरसीज़ प्राइम की रिकॉर्डिंग की थी और बाकी डिफरेंट ब्लॉक्स की, तब ये यहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस नहीं था। ये पिछले हफ्ते दस दिन के अंदर जो दो काम हुए हैं, नंबर वन ये कि जो रिवर के अंदर आपका रिटेनिंग वॉल बनती है दोनों साइड्स पे, उन पे काफ़ी स्पीड से काम हुआ है। एंड नंबर टू ये जो गोल्फ कोर्स है इस पे काफ़ी ज़्यादा स्पीड से काम हुआ है, ये जो पार्ट ऑफ स्क्रीन पे आप देख रहे हैं। नंबर थ्री जो एक और चीज़ जिस पे अभी काम काफ़ी स्पीड से हो रहा है, जिसकी मैं अभी की फुटेज शामिल करता हूँ, वो है कि जो Executive Block को कनेक्टिंग ब्रिज है, यानी कि जो Executive Block बी को ओवरसीज़ प्राइम से कनेक्टिंग ब्रिज है, उसके जो कॉलम्स हैं उनकी हाइट तकरीबन आठ आठ फुट ज़मीन से उनको ऊपर तक मुकम्मल कर लिया गया है। और बाकी साइड्स पे, दोनों साइड पे, लेफ़्ट साइड और राइट साइड पे आपको कुछ स्लैब्स, मेगा स्लैब्स पड़ी हुई नज़र आएंगी जो इन दोनों को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे। यानी कि जो इस ब्रिज को, इसकी एग्जैक्ट मुझे लेंथ नहीं पता ब्रिज की, जैसे पहला ब्रिज बना था उसकी लेंथ थी 450 रनिंग फीट। इस वाले ब्रिज की एग्जैक्ट मुझे एक्यूरेटली नहीं पता कि इसकी लेंथ क्या है, बट इसकी जो विड्थ है वो मुझे पता है, इसकी विड्थ होगी 180 फीट। जो पिछला ब्रिज था उसकी विड्थ थी 120 फीट और उस रोड की विड्थ थी 120 फीट। जो ओवरसीज़ प्राइम को कनेक्टिंग रोड होगा इसकी विड्थ होगी 300 फीट और जो ब्रिज की विड्थ है वो होगी 180 फीट और 180 फीट की मेन कारपेटेड रोड होगी जो ओवरसीज़ प्राइम को कनेक्टिविटी देगी विद द मेन चक्री रोड, जिसके मेन गेट पे भी काम शुरू कर दिया गया है और उसकी रोड की भी तकरीबन कॉम्पैक्शन काम हो गया है। होपफुली अगले तीन चार दिन में उस पर कारपेटिंग काम स्टार्ट हो जाएगा। मैं जब आगे ओवरसीज़ की प्राइम की मुख्तलिफ वीडियोज़ बनाऊंगा तो उसमें मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि वहाँ पर भी डेवलपमेंट का स्टेटस ओवरसीज़ प्राइम में क्या है। रही बात Executive Block वन की कि Executive Block वन में, क्योंकि इस वीडियो मैंने Executive Block वन की मेजर पार्ट शामिल नहीं किया। Executive Block वन का ये सिर्फ बी, बी ब्लॉक है जिसमें इस वक्त विला का स्टेटस ये है कि सारे विलास का तकरीबन ग्राउंड फ्लोर रेडी हो गया है और फर्स्ट फ्लोर पे भी काम हो रहा है। इस वीडियो में जो मेन पार्ट शामिल किया वो वाला पार्ट शामिल किया जिसके बारे में लोग ज़्यादा कंसर्नड हैं, जिसकी बैलेटिंग नहीं हुई। जैसे किसी इंडिविजुअल ने ओवरसीज़ टू में प्लॉट लिया हो और उसके बाद ओवरसीज़ प्राइम बाद में लॉन्च हुआ हो, तो जितने हम सेल्स पार्टनर हैं मोस्टली जितने भी वीडियोस बनाते हैं इंक्लूडिंग मी, वो ओवरसीज़ प्राइम, ओवरसीज़ वन इन एरियाज़ की ज़्यादा बनाते हैं comparison to overseas district two, executive district two etcetera. उसकी वजह यह है कि यहाँ तक एक्सेस बहुत आसान है। मैंने आज ग्राउंड फुटेज भी शामिल की है, यानी कि आप देख सकेंगे कि जो ओवरसीज़ टू की एक्सेस का मसला है वो वाकई रियल है, वो कोई मतलब इमेजिनेशन नहीं है, रियल मसला है कि वहाँ तक जाना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। जब जाना डिफिकल्ट है तो डेफिनेटली वीडियोज़ ही कम बनती हैं, वीडियोज़ कम बनती है तो लोगों को लगता है कि मे बी ओवरसीज़ टू में डेवलपमेंट नहीं हो रही है, उसकी कोई लैंड का मसला है या उसके कोई ऐसे मसले मसाइल हैं। ऐसा रियलिटी में कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता। अब ये जितना पार्ट आप देख रहे हैं ये सारा overseas prime, overseas one and executive one बिल्कुल नहीं है। ये वाले सारे पार्ट पर जितने आपको मशीनरी भी नज़र आ रही है, लेवलिंग भी हुई हुई है, रास्ता भी कच्चा पक्का तो बना, मतलब कच्चा पक्का तो खैर नहीं, लेकिन <laughs> एक्सेस भी अभी थोड़ी सी बन गई है, पहले तो ये ज़ीरो एक्सेस थी। अभी मैं आपको इस पार्ट से आगे जितनी वीडियो शामिल करूंगा till the end of this video, वो सारी वीडियो वो होगी जिसके बारे में अभी सोसाइटी ने मैप्स लॉन्च नहीं किए। जब इनके मैप्स लॉन्च होंगे तो तब इनका एग्जैक्टली एक्यूरेटली आइडिया होगा कि ये वाले जो ब्लॉक्स हैं वो कौन से हैं। वो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू है, वो एग्जेक्टिव डिस्ट्रिक्ट टू है, वो Harmony Park block है। जब इन डिस्ट्रिक्ट्स के मैप आएंगे तब इसके बारे में एग्जैक्ट आइडिया होगा, उससे पहले इसके बारे में आइडिया लगाना मुश्किल है। इस वक्त यहाँ पे साइट पे जो डेवलपमेंट हो रही है उनसे मैं अगर साइट पे किसी से भी पूछूं जो वर्कर यहाँ पे काम कर रहे हैं, जो साइट इंजीनियर हैं, तो दे सेट कि यार यहाँ पे हमें सिर्फ अभी लेवलिंग का लेकर आ गया है, प्रॉपर लेआउट प्लान इनके पास भी अभी तक नहीं आया। यानी लेआउट प्लान से मुराद है कि प्रॉपर सोसाइटी ने इसका मैप अभी तक लॉन्च नहीं किया। वैसे लैंड की एक्सटेंशन की बात करें तो जितनी ओवरसीज़ वन में लैंड है, जितनी एग्जेक्टिव वन और ओवरसीज़ प्राइम की मिला के लैंड है, तो उससे तकरीबन डबल लैंड है जो मैं अभी आपको इस वीडियो में सारी दिखाऊंगा। और बहुत सारे पार्ट की लैंड ऐसी थी जो मैं कवर नहीं कर सका क्योंकि गाड़ी की एक्सेस नहीं थी। अभी रास्ता जो आप देख रहे हैं यहाँ तक आना तकरीबन मेरी गाड़ी पर एटलीस्ट तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि इसकी ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ज़्यादा कम है। तो बाकी अगर लेट से जी बाकी एरिया की मैं अगर बात करूँ, उनकी मैं ड्रोन से फुटेज बनाऊँ तो काफ़ी डिस्टेंट बन जाता है। मैं ट्राई करूँगा कि जब वहाँ पे प्रॉपर एक्सेस मिल जाए उन एरियाज़ में तो मैं वहाँ पे जाके ऑन ग्राउंड या ड्रोन की मदद से प्रॉपर रिकॉर्डिंग कर सकूँ और आप लोगों को एक्सप्लेन कर सकूँ कि ये जो एरियाज़ हैं ये कौन से हैं। ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू की बात की जाए तो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू की expected balloting by the end of 2021 है। जिस तरह ओवरसीज़ प्राइम की पहले मैप आ गया, उसका मैप आने की पहले जो रीज़न थी वो ये थी कि ओवरसीज़ प्राइम का area exact overseas two executive district two से काफ़ी ज़्यादा मेरे ख्याल से तो कम है, क्योंकि हम सेल्स पार्टनर हैं, हमने सेलिंग की हुई है, हमें पता है कि हमने कितने ज़्यादा प्लॉट ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू और एग्जेक्टिव डिस्ट्रिक्ट टू में सेल किए हुए हैं कंपैरिजन टू ओवरसीज़ प्राइम। जितने भी सेल्स पार्टनर स्मार्ट सिटी में काम करते हैं, आप किसी से भी जाके पूछ लें कि सबसे ज़्यादा सेलिंग आपकी किस पार्ट की हुई है, तो कहेंगे overseas district two and executive two. Reason is कि वो दोनों ब्लॉक मोटरवे से ज़्यादा करीब हैं comparison to overseas prime. Overseas prime latest stages पे आया, सितंबर 2020 में इसकी लॉन्चिंग हुई थी और उसके बाद सोसाइटी ने कहा था कि क्योंकि ये जो ब्लॉक है ये किस्म का फ्रंट बनता है, फेस बनता है सोसाइटी का ऑन the चक्री रोड, लेकिन वहाँ पे डेवलपमेंट इस तरह काफ़ी ज़्यादा स्पीड से इसलिए की जा रही है कि वहाँ पे जो जो भी इंडिविजुअल स्मार्ट सिटी में विजिट करेगा टिल the time interchange नहीं बनता तो उसकी मजबूरी है उसी रास्ते से आना। तो जब सोसाइटी में कोई भी इंडिविजुअल आएगा तो सोसाइटी का अच्छा इंप्रेशन बनना चाहिए, ना कि बुरा इंप्रेशन के एंटर होते साथ ही लेफ्ट साइड राइट साइड पे खाइयाँ खड्डे नज़र आएँ। तो सोसाइटी ने ओवरसीज़ वन ओवरसीज़ प्राइम पे इसलिए थोड़ा ज़्यादा फोकस किया है। फिर भी एंड ऑफ the day आपने रिसेंट डेज़ में एक मलिक असलम साहब की वीडियो देखी होगी अबाउट the development, जो विजुअल नाइट विजुअल्स हैं, तो उसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली एक्सप्लेन किया है कि पोजेशन वाइज पहले ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू को पोजेशन दिया जाएगा, फिर ओवरसीज़ प्राइम को पोजेशन दिया जाएगा। तो इन एनी केस जो ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू के रेजिडेंट्स या मेंबर्स होंगे उनको इस बात पर तसल्ली रखनी चाहिए कि येस, उनके प्लॉट डिलीवर हो रहे हैं और उनके प्लॉट कोई मिथ नहीं है, कोई फिक्शन नहीं है, वो ज़मीन पे ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट करते हैं। इस वक्त रियलिटी में आप उस एरिया की लैंड भी देख सकते हैं। अभी मैं एरियल फुटेज शामिल करता हूँ तो उसके बाद आपको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि ओवरसीज़ टू में इस वक्त स्टेटस डेवलपमेंट का क्या है। इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये overseas district two doctors enclave की है। डॉक्टर्स एनक्लेव की अगर आप प्रीमिसेस की बात करें तो जहाँ पे overseas district one block L है, उसके बाद 400 फीट रोड है, उसके ऑपोजिट साइड पे ये वाला पार्ट बनता है। इस वाले पार्ट को डॉक्टर एनक्लेव में भी इसलिए कहा जाता हो कि इसके लेफ्ट साइड पे सारा हेल्थ डिस्ट्रिक्ट है, तो यहाँ पे लाजमी नहीं है कि डॉक्टर्स के प्लॉट ही सिर्फ एलोकेट, मतलब यहाँ पे बैलेटिंग होगी तो डॉक्टर्स को प्लॉट ही एलोकेट होंगे। यहाँ पे वैसे एक नाम डॉक्टर्स एनक्लेव रखा गया है जस्ट कि इसकी adjacent with the premises of health district, तो इस वजह से इसका नाम डॉक्टर एनक्लेव है। बाकी इसमें डेवलपमेंट की बात की जाए तो अभी इसकी डेवलपमेंट आपके सामने है कि काफ़ी ज़्यादा एरिया पे इसकी जो ब्राउनिंग का काम होता है, कटिंग और बाकी लेवलिंग का काम, वो आपके सामने भी चल रहा है। इस वक्त साइट पे मशीनरी जो है वो डिस्टॉर्टेड एरिया, यानी कि एक जगह पे दो तीन मशीनरी, एक जगह पे पाँच छः मशीनरी, एक जगह तीन चार मशीनरी। ओवरसीज़ प्राइम में मशीनरी ज़्यादा मैसिव इसलिए नज़र आती है कि एरिया छोटा है और मशीनरी उतनी जितनी यहाँ पे शायद इससे कम होगी, इससे ज़्यादा नहीं होगी खैर, लेकिन वहाँ पे एक ज़्यादा मशीनरी नज़र आती है क्योंकि जब आप गुजरते हैं वहाँ से तो एक तो एरिया हाइटेड है, तो हाइट पे खड़ी मशीनरी काम कर रही है तो वो ज़्यादा ईजीली विजिबिलिटी है कंपैरिजन टू this part. और इसके अलावा वहाँ पे मशीनरी छोटा ब्लॉक है, ज़्यादा मशीनरी होती है तो वहाँ पे ज़्यादा मशीनरी नज़र आती है, इसलिए लगता है कि जो ओवरसीज़ प्राइम है तो रातों रात डेवलपमेंट कर देगी सोसाइटी, कर भी रही है। वैसे इसमें कोई डिनाइबिलिटी नहीं है क्योंकि ओवरसीज़ वन, ओवरसीज़ प्राइम में जिस तरह ओवरसीज़ वन को जल्दी से डिलीवर किया है, इस तरह ओवरसीज़ प्राइम में बहुत सारा पार्ट ऐसा था जो सोसाइटी को ऑलरेडी जो मैनेजमेंट डेवलप कर रही है इसको, उसको एक बहुत बड़ा एडवांटेज इस फॉर्म में मिला था कि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा पार्ट लेवल मिला था, यानी उसकी कटिंग फिलिंग वाला काम नहीं करना पड़ा था, तो इसलिए उसमें लेवलिंग की वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा बेनिफिट मिल गया। अगर आप इस वक्त इसको पार्ट टू टैली करना चाहें तो बल्कि इनफैक्ट मैं आपको ट्राई करता हूँ यहाँ पे गूगल अर्थ की मदद से थोड़ी सी मैं लोकेशन ऐड कर दूँ ताकि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल जाए, अच्छा आइडिया मिल जाए कि आप इट सेल्फ अपने ऑन पे विजिट करते हैं ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू तो आपको पता हो कि ये वाला एरिया कौन सा है। मैं गूगल अर्थ की कुछ इमेजेस ऐड करता हूँ ताकि आपको काफ़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग उससे मिल जाएगी। इस वक्त हमने स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो चीज़ें अभी तक लॉन्च हुई हैं एग्जैक्टली मैं आपको उसका एक्सप्लेन करता हूँ। उसमें तीन चीज़ें हैं। नंबर वन, ये ओवरसीज़ वन जिसका एग्जैक्ट एक्यूरेट मैप लॉन्च कर दिया गया। नंबर टू, ये एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट वन जिसका एग्जैक्ट एक्यूरेट मैप लॉन्च कर दिया गया, इसमें ये ब्लॉक यहाँ लोकेट करता है, ये स्ट्रीट है, इस स्ट्रीट पर ये वाले प्लॉट्स हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और नंबर थ्री ओवरसीज़ प्राइम, ये वाला मैप। इसके अलावा सोसाइटी ने अभी तक ऑफिशियली कोई मैप लॉन्च नहीं किया। जब तक सोसाइटी तमाम ब्लॉक्स के मैप लॉन्च नहीं करती तो एग्जैक्ट आइडिया किसी इंडिविजुअल को नहीं हो सकता कि ओवरसीज़ टू डिस्ट्रिक्ट कौन सा है और एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू कौन सा है। फॉर the time being ये मैं हमेशा अपनी तमाम वीडियोस में जो मैप यूज़ करता हूँ ये वाला मैप यूज़ करता हूँ जो सोसाइटी की वेबसाइट पे ऑफिशियली अवेलेबल है। इस मैप की खास बात ये कि इसमें जो ऑफिशियली लॉन्च जगह हैं उनको डार्क एरिया में या प्रॉपरली उनको अगर आप जूम कर देखें तो वहाँ आपको प्रॉपर चीज़ें नज़र आती हैं कि ये चार मरला कमर्शियल है, ये ब्लॉक ए है, ये दस मरला है, ये दस मरला है, ये सात मरला है, पाँच मरला है।
इस तरह आपको ओवरसीज़ टू का अभी तक मैप ऑफिशियल लॉन्च नहीं हुआ तो उसके बारे में भी चीज़ें एक्यूरेट नहीं है कि कौन सी चीज़ कहाँ पे आएगी। फॉर एग्जांपल जो आज की वीडियो वो इस पॉइंट से रिकॉर्ड की गई, इनिशियल जो पार्ट है इस वीडियो का जहाँ से मैंने स्टार्ट लिया है वो ये वाला पार्ट है। ये जो ये ब्लॉक आपको नज़र आ रहा है सारा, ये जो इस वाटर बॉडी के साथ ये आगे वाला पार्ट है। मैं आपको मैप को थोड़ा लाइट कर दूँ ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि इसमें अभी फॉर the time being जो डेवलपमेंट चल रही है वो किस पार्ट पर चल रही है। जो ये वाला पार्ट है ये लैंड का पार्ट है, इसके आगे अभी यहाँ पे प्रॉपरली क्योंकि कुछ क्लियर चीज़ें नज़र नहीं आ रही, ये वाला जो पार्ट है सारा इस पार्ट से मैंने स्टार्ट किया रिकॉर्डिंग को और इस पार्ट से आगे मैं मूव करूँगा टुवर्ड this side. पहले ये वाली सारी साइड्स कवर्ड होंगी, ये वाली, उसके बाद फिर आगे ये वाली साइड और इनफैक्ट एंड पे जाके मोटरवे के जो दूसरी साइड तरफ काम हुआ है, इनफैक्ट जो ये वाली ब्राउनिंग आपको नज़र आ रही है, इनफैक्ट ये भी अभी तक नहीं कंप्लीट हुई, लेकिन यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा अभी आप एंड में जब वीडियो देखेंगे तो मोटरवे के साथ जो ये वाला पार्ट है यहाँ यहाँ तक, यहाँ पे भी सोसाइटी लैंड एक्वायर करके प्रॉपर लेवलिंग या ब्राउनिंग कर चुकी है। तो खैर वीडियो में आगे जाके आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि सोसाइटी के पास इस वक्त कितनी लैंड एक्वायर्ड है। जो ऑफिशियली चीज़ें लॉन्च की गई हैं उससे तो एटलीस्ट टू टाइम्स या थ्री टाइम्स ज़्यादा लैंड है। बाकी जो बड़े प्रोजेक्ट्स आने हैं उनके लिए भी जो लैंड अभी एक्वायर हो रही है, जो सिलसिला चल रहा है वो आगे अगले शायद तीन साल, चार साल, पाँच साल चलता रहे, क्योंकि सोसाइटी जब इस तरह प्रोजेक्ट लॉन्च कर होते हैं तो उसके बाद प्रोजेक्ट्स फिर लॉन्ग टर्म चलते रहते हैं। Again back to real time footage, जो मैंने आपको वाटर बॉडी के साथ कुछ एरिया भी मैप पे नॉमिनेट किया था, एग्जैक्टली तकरीबन उसके साथ वाला एरिया जिसकी अभी डेवलपमेंट चल रही है साइट पे, और एग्जैक्ट इसका मैप नहीं है तो इस बारे में मैं कंफर्म श्योरिटी से नहीं बता सकता कि हाँ यार ये दस मरले का ब्लॉक है, ये पाँच मरले का ब्लॉक है, ये कनाल का ब्लॉक है, बट यहाँ पे अभी डेवलपमेंट जो है वो आपके सामने है। अब मैं फेजेज़ में आगे जो वीडियो कंटिन्यू करूँगा वो मुख्तलिफ पार्ट्स में होगी। फॉर एग्जांपल पहले मैं उसका ग्राउंड फुटेज शामिल करूँगा, यानी गाड़ी से पूरा आपको रास्ता दिखाऊँगा। जो इंडिविजुअल्स अपने ओन पे साइट विजिट करना चाहें तो उनको एक प्रॉपर इस वीडियो की मदद से प्रॉपर एक गाइड मिल जाएगी कि हाँ यार यहाँ से रास्ता बना हुआ है, यहाँ से हम जा सकते हैं कच्चे रास्ते से। उसके बाद सेकंड पार्ट में उस पार्ट का एरियल व्यू यानी जो ड्रोन की फुटेज है उससे बताऊंगा आपको कि हाँ इस वक्त डेवलपमेंट यहाँ पे इस स्टेचर पे है। For the time being overseas district two, executive district two में सिर्फ दो ही चीज़ें हो रही हैं, वो इसे कहते हैं बेसिक अर्थ वर्क, जिसे कटिंग और फिलिंग का काम कहते हैं, कि किसी जगह से लैंड को काफ़ी हद तक काटा जा रहा है, किसी जगह पे उस लैंड को डाल के लेवल किया जा रहा है, कॉम्पैक्शन की जा रही है। इस वाले काम के अलावा ओवरसीज़ टू में या एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट टू में कोई और चीज़ अभी नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि अभी तक सोसाइटी ने उसका प्रॉपरली मैप वगैरह एक्यूरेटली डिज़ाइन नहीं किया या प्लान नहीं किया या लॉन्च नहीं किया। जब वो लॉन्च होगा तो उसके बाद एग्जैक्ट एक्यूरेसी के साथ आपको बता सकेंगे कि ये एरिया यहाँ पे फॉल करता है। जैसे ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन का मैप कोई इंडिविजुअल एक्सप्लेन कर रहा होता है तो उसके लिए बड़ा आसान होता है कि यार ब्लॉक ए में स्ट्रीट वन पे प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर थर्टीन दस मरले के हैं। इस तरह आसान होता है एक्सप्लेन करना मुख्तलिफ मैप्स को जिनके एरियाज़ की आपके पास प्रॉपरली एक्यूरेट मैप होते हैं जो सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली लॉन्च्ड हैं। तो इस एरिया का अब तक मैप नहीं है, तो चूँकि इसका मैप ना होने की वजह से इसमें सिर्फ आप आइडिया ले सकते हैं हाँ कि ज़मीन की डेवलपमेंट हो रही है या नहीं। जैसे ये आपको स्ट्रीट का पाथ बनता हुआ नज़र आ रहा है, डेफिनेटली किसी ब्लॉक के अंदर की स्ट्रीट है ये, जिसका आपको कुछ लेफ्ट साइड और राइट साइड पर कुछ एक एरिया एक एल ओ पी नज़र आ रहा है कि मतलब एक लेआउट बना नज़र आ रहा है कि यार येस ये ऐसा होगा। लेफ्ट साइड पे एक छोटे से कमरे पे आपको एफ डी एच लिखा भी नज़र आ रहा है। ये एफ डी एच जो है आपने ये याद रखना है क्योंकि आगे जाके काफ़ी ऐसी लैंड, मैं जो अस्टॉनिश हुआ था लैंड देख के, जिसका मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था कि यहाँ पे भी लैंड एक्वायर होगी, बट वहाँ तक लैंड एक्वायर है तो डेफिनेटली सोसाइटी ने इन प्रेमिसेस की लैंड काफ़ी ज़्यादा एरिया, ज़्यादा एरिया की लैंड एक्वायर कर ली है। ये तो हो गया सबसे पहला वाला पॉइंट जहाँ से आ, मैंने बेसिक स्टार्ट किया था कि ओवरसीज़ टू या Executive टू। अभी इनका मैप नहीं है तो मुझे नहीं पता कि यहाँ पे कौन सा ब्लॉक आएगा। यहाँ पे हो सकता है Executive टू हो, यहाँ पे हो सकता है ओवरसीज़ टू हो, यहाँ पे हो सकता है Harmony Park ब्लॉक हो, क्योंकि अभी तक एक्यूरेट मैप नहीं है तो मैप के बगैर किसी भी चीज़ का अंदाज़ा लगाना वैसे भी गलत बात ही होती है। क्योंकि मैंने लास्ट एक एक्सपीरियंस किया था विदाउट मैप, एक वीडियो बनाई थी अबाउट Harmony Park ब्लॉक, तो उसकी मुझे खुद बाद में क्लैरिफिकेशन वीडियो बनानी पड़ी क्योंकि वो एरिया बाद में मैनेजमेंट से मुझे कंफर्म हुआ कि वो एरिया Harmony Park ब्लॉक नहीं था। वहाँ मैंने Harmony Park ब्लॉक वीडियो बनाई थी जस्ट because कि वहाँ पे अपार्टमेंट्स बन रहे थे। बाद में पता चला जी वो अपार्टमेंट्स हैं जो एम्प्लॉयज़ हैं और जो बाकी वहाँ पे स्टोर्स वगैरह बनेंगे जो सामान रखने के लिए, तो वो अपार्टमेंट्स उस तरह की बिल्डिंग होंगी। बहरहाल इन एनी केस आपको काफ़ी हद तक एक अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी कि ये वाले पार्ट में भी development का स्टेटस क्या है। अभी अगर मैं नेक्स्ट पार्ट की बात करूँ तो अभी उसी पार्ट की कुछ लेफ्ट, अब मैं चार साइड से वीडियो बना रहा हूँ, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ। पहले ऊपर वाली साइड पे जो आपने वीडियो देखी है स्टार्ट वीडियो के पार्ट में, फिर लेफ्ट साइड पे जो development हो रही थी, फिर राइट साइड पे, और अभी ये बैक साइड पे उसी जगह पे जो वाटर बॉडी है उसकी जो बैक साइड है वहाँ पे जो development हो रही है उसकी फुटेज है। अभी मैं आगे दोबारा ग्राउंड फुटेज शामिल करता हूँ ताकि आपको इस एरिया से निकल के दूसरी प्रीमिसेस में जाने का एक मैं वीडियो बनाऊँगा, उसके बाद आगे फिर उस एरिया के एरियल व्यू शामिल करूँगा वीडियो में। यहाँ तक वीडियो में आपने जो वीडियो देखी है ओवरसीज़ टू, Executive टू या जो भी डिस्ट्रिक्ट हो गई है, उसकी ये पॉइंट नंबर वन की वीडियो थी। इस तरह के सात पॉइंट्स हैं जिसकी मैंने वीडियोस बनाई है। मैं दोबारा ग्राउंड फुटेज से अभी आपको गाइड कर रहा हूँ कि इस रास्ते से आप वापस दूसरे पार्ट पे जाएंगे तो वहाँ पे आप जाके विजिट कर पाएंगे कि हाँ कि जो सेकंड पार्ट है वहाँ पे भी development का स्टेटस क्या है। यहाँ पे इस वक्त जो काफ़ी ज़्यादा मतलब वो जो कटिंग वगैरह हुई होती है पत्थरों की, जब ब्लास्टिंग से इसको तोड़ा जाता है इन पत्थरों को तो काफ़ी ज़्यादा वो पत्थर भी फैल जाते हैं। रास्ता इतना ज़्यादा क्लियर नहीं है, लेकिन आप इनफैक्ट यहाँ से गुजर सकते हैं। इनफैक्ट दो गाड़ियों में गुजर सकते हैं, जैसे आपने देखा अभी क्रॉस हुई है। तो कच्चा रास्ता है लेकिन यहाँ पे आया जा सकता है, डिफ़िकल्ट है, बट जो इंडिविजुअल जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की हुई है capital smart city overseas district two या Executive डिस्ट्रिक्ट टू या Harmony Park ब्लॉक, वो इस साइट को सेल्फ जाके विजिट करेंगे तो उनको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पे इस वक्त development का स्टेटस इस साइट पे क्या है। अभी मैं सेकंड पार्ट की वीडियो शामिल करता हूँ जिसमें मैं 400 फीट रोड जहाँ से चांसेस हैं बनने के, उसके साथ साथ जो लेफ्ट साइड और राइट साइड पर development हो रही है उस हवाले से आपको गाइड करूँगा। इस वक्त जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये मोस्ट एक्सपेक्टेडली जो 400 फीट रोड होगा, क्योंकि इसको जिस तरह से कॉम्पैक्ट किया गया है एक अच्छे तरीके से, इस जिस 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 पॉइंट से मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उससे तकरीबन 900 मीटर आगे या एक किलोमीटर आगे और तकरीबन सात आठ सौ मीटर पीछे ये वाला जो पार्ट है तकरीबन इसका प्रॉपर एक लेआउट प्लान के साथ प्रॉपर कॉम्पैक्शन इसकी कर दी गई है। रही बात के सामने वाली साइड पे जहाँ भी अभी आप मैं थोड़ा सा ड्रोन को ऊपर फ्लाई करता हूँ तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आप किसी भी फ्रेम में देखें तो आपको मोस्टली लैंड जिसकी ब्राउनिंग हुई नज़र आती है, कुछ पार्ट में ग्रीनरी नज़र आती है, लेकिन वहाँ पे आपको एफ डी एच के रूम बने हुए नज़र आते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि ये लैंड एक्वायर्ड हो चुकी है और अभी यहाँ पे डेवलपमेंट चल रही है। बाकी बात रही कि इसके आ, कुछ पार्ट में ऐसे एरिया भी है जहाँ पे कुछ आपको छोटे छोटे घर नज़र आते हैं, आबादी नज़र आती है, तो वो पार्ट ऐसा डेफिनेटली यहाँ सोसाइटी के यहाँ आने से पहले यहाँ पे एक जो लिविंग थी, यहाँ पे जो लोग थे उनके डेफिनेटली घर हैं। कुछ लोग अपनी प्रॉपर्टी सेल कर गए हैं, कुछ लोग अपनी प्रॉपर्टी सेल नहीं करके गए। लाजमी नहीं है कि सारा ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू ऐसा हो कि जिसमें सिर्फ प्लॉट्स इस तरह हैं, क्योंकि ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट टू और Executive टू का जितना एरिया भी सोसाइटी के पास अवेलेबल है, इसमें दो ओवरसीज़ वन ब्लॉक बन सकते हैं, दो Executive वन ब्लॉक बन सकते हैं, जो करंट अवेलेबल लैंड है। ऐड ऑन करते जाएंगे लैंड तो वो सोसाइटी का मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया था, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ कि जब कोई प्रोजेक्ट बनता है तो उसमें हमेशा प्रोजेक्ट के अंदर लैंड की एक्वायरिंग शामिल रहती है, हमेशा शामिल रहती है। उसकी रीज़न ये कि प्रोजेक्ट की एक्सपेंशन होती रहती है, उस प्रोजेक्ट के अंदर नए नए प्रोजेक्ट्स लॉन्च होते रहते हैं। जैसे भी यहाँ पे आगे जाके बड़े प्लॉट्स, जब कमर्शियल प्लॉट या बड़े जो apartments के प्लॉट आएंगे तो उनके एरिया कम से कम भी दो सौ, दो सौ, तीन सौ कनाल, चार सौ कनाल इस तरह एरिया होता है जो रिज़र्व किया जाता है उन apartments बिल्डिंग के लिए या जो भी प्रोजेक्ट्स बनते हैं उनके लिए। इस वक्त स्क्रीन पे जो फुटेज देख रहे हैं वहाँ पे आपको किसी बल्कि कोई फ्रेम में अब तक ऐसा नहीं गुजरा जिसमें आपको मशीन्स काम करती हुई नज़र ना आ रही हों। इनफैक्ट हर जगह पे मशीनरी कुछ ना कुछ काम करते हुए नज़र आ रही है। थोड़ी डेसिपेटेड है, थोड़ी दूर दूर लगती है मशीनरी यहाँ पे ओवरसीज़ टू Executive टू वाले पार्ट में, क्योंकि ये एरिया उस तरह का है, ओपन एरिया है as compare to overseas prime जिसमें आपको बहुत मैसिव मशीनरी नज़र आती है, तो इसलिए यहाँ पे ऐसा लगता है कि ओवरसीज़ टू में शायद डेवलपमेंट नहीं हो रही। हालांकि ओवरसीज़ टू में अगर मैं वैसे रियलिटी में देखूँ तो यहाँ की जो लैंड है उसकी डेवलपमेंट या उसकी जो ब्राउनिंग का काम है वो कंपैरिजन टू ओवरसीज़ वन, ये मैंने सेकंड पॉइंट की वीडियो है जो मैंने पहले पॉइंट में शामिल की थी उसमें ये वाला पार्ट शामिल नहीं था। सेकंड पार्ट की वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारी जगहों पे पहाड़ों को जो ब्लास्टिंग के साथ उड़ाया जाता है और कुछ की जगह पे कटिंग के साथ, तो ये अभी काम इस एरिया में चल रहा है। पीछे वाली साइड पे देखें तो गोल्फ कोर्स की, ये गोल्फ कोर्स की बिल्कुल अपोजिट साइड आ जाती है, यानी गोल्फ कोर्स की जो अपोजिट साइड है उस साइड पे भी ये डेवलपमेंट का काम हो रहा है। अभी यहाँ पे स्टेट ऑफ द, मतलब मैं लगाऊँ कि मशीनरी की स्टेट क्या है, कितनी मशीनरी काम कर रही है, तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव या थर्टी थर्टी फाइव मशीनरी होगी नंबर में जो यहाँ पे इस वक्त साइट पे इस एरिया में काम कर रही है। ये अब सेकंड पॉइंट है। इस तरह के मैंने जैसे वीडियो स्टार्ट होता था कि सात पॉइंट्स हैं overseas two executive two harmony park block जिनकी मैप्स नहीं है लेकिन वहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है। सात पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पे जिसकी मैंने इस वीडियो में वो पॉइंट्स शामिल किए हैं। ये वीडियो फोर्टी फाइव मिनट्स प्लस की है, तो आप लोग अगर एंड तक देखेंगे तो आपको मेरा ख्याल है कि मार्च इलेवेंथ ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जितनी साइट पे डेवलपमेंट अभी ऑन डेट हो रही है या हो चुकी है उसका आपको क्लियर कट आइडिया मिल सकेगा। जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क से बाहर बैठ के वीडियो देख रहे हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि ऐसे उन्होंने जिस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट किया था, स्टार्ट के मैंने छः सात मिनट में वो पार्ट शामिल किया जो तकरीबन डिलीवर हो चुका है। जैसे ओवरसीज़ वन।
जैसे ओवरसीज़ वन के अलावा जो बाकी वहाँ पे मस्जिद, स्कूल और ये जो लेक व्यू हाइट्स वगैरह बन रहा है वो वाला पार्ट। अभी ये वाला जो पार्ट है इनके अभी तक डिलीवरेंस जो है एक्सपेक्टेड है कि 2021 के एंड और 2022 के जो पहला क्वार्टर है उससे यहाँ पे पोजेशन स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह यहाँ पे ओवरसीज़ प्राइम में भी इसी दौरान कभी इसका पहले लेट से जी एक हफ़्ता पहले, दस दिन पहले या महीना पहले पोजेशन आता है तो इसका महीने बाद ओवरसीज़ प्राइम का पोजेशन भी आ जाएगा। फिर भी अभी तक कोई इंडिविजुअल ऐसा नहीं होगा ओवरसीज़ टू का जिसकी इंस्टॉलमेंट प्लान पूरी हो गई और उसको पोजेशन उसके बाद मिले। मोस्टली जितने लोग हैं जिनको हमने सेलिंग की, हमने स्टार्ट की थी ट्वेंटी नाइनटीन के एंड से, तो मोस्टली जितने इंडिविजुअल्स हैं तकरीबन उनके हाफ ऑफ टाइम तकरीबन गुजरा होगा। अगर हाफ ड्यूरेशन गुजरने के बाद हाफ ड्यूरेशन अभी रहती है इंस्टॉलमेंट प्लान में और उनको प्लॉट्स का पोजेशन मिल जाता है तो ये उनके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी खबर होगी, क्योंकि सोसाइटी ने अब इससे पहले ओवरसीज़ वन में जो पोजेशन दिया है वो तमाम इंडिविजुअल्स का प्लॉट्स की ड्यूरेशन पूरा होने से पहले दिया है। Executive Block में पोजेशन की स्पीड उस तरह से नहीं रही, क्योंकि Executive Block के पहले नाम था जनरल ब्लॉक, जनरल ब्लॉक से कन्वर्जन, जिन लोगों ने इंस्टॉलमेंट्स पे की, अपनी टाइम अपडेट रखी इंस्टॉलमेंट्स, उनको बी ब्लॉक और सी ब्लॉक में कन्वर्ट कर दिया गया। यस फॉर दी अपडेट, मैंने जब बी ब्लॉक की वीडियो रिकॉर्ड की थी, एक पार्ट मैंने सी ब्लॉक का भी रिकॉर्ड किया था, उसका तकरीबन फोर्टी से forty five percent area executive district one block C का तकरीबन लेवलिंग हो चुकी है और बाकी पे भी मशीनरी लगी हुई है, काम हो रहा है। मैं आने वाले दिनों में उस पार्ट की वीडियो भी शामिल कर दूंगा ताकि आपको अच्छी एक अंडरस्टैंडिंग मिल सके Executive वन के बायर्स को, जिन्होंने Executive वन में जिनका प्लॉट बैलेट हुआ है, कि वहाँ पे भी development का स्टेटस क्या है। और इस वीडियो में थोड़ा सा पार्ट शामिल होगा जो Executive Block एफ और जी वाली साइड का होगा, जिन जहाँ पे बड़े प्लॉट्स हैं कनाल दो कनाल के, तो उस तरह भी आपको काफ़ी हद तक आइडिया मिल जाएगा कि यहाँ पर लैंड जो स्टेटस है development का वो क्या है। अभी मैं थोड़ा सा ड्रोन को अपनी जहाँ से मैंने स्टार्ट लिया था उससे मैं पीछे वाली साइड पे फ्लाई करता हूँ। अब ये जितना एरिया आपको नज़र आ रहा है ये सारा एरिया वो है जिसकी ब्राउनिंग का काम हो चुका है। और अभी मेरा ख्याल है जहाँ तक अभी ड्रोन देख की जहाँ तक रीच होती है या जहाँ तक नज़र जाती है वहाँ तक मेरे ख्याल है आपको ब्राउनिंग नज़र आ रही होगी। उसकी रीज़न ये है कि इस वाली साइड पे हाँ इसकी प्रमोशन बहुत कम होती है, यूट्यूब पे इसकी वीडियोस बहुत कम होती हैं, तो उसको मैंने सिंपल सा आपको रीज़न दे दिया। जो आपने अगर गाड़ी से फुटेज देखी है तो यहाँ तक आने के लिए आसानी नहीं होती, तो हर बंदा यहाँ पे प्रेफरेंस पॉइंट नहीं रखता कि वीडियोस साइट पे आए और बनाए। मैंने साइट की साइट की कुछ वीडियोस पहले बनाई हैं, बट जितनी overseas one, overseas prime, executive one या रैंडम डेवलपमेंट्स की बनाई हैं उतनी नहीं बनाई। रीज़न आपके सामने है कि यहाँ पे जो लैंड है वो अनइवन है, यहाँ पे आना आसान नहीं होता, तो काफ़ी हद तक आपको डिफ़िकल्टी होती है आने में, तो आपको इसलिए इसकी वीडियोस कम देखने को मिलती हैं। पीछे आपको मोटरवे का कुछ पार्ट नज़र आ रहा है, मोटरवे के पार्ट के साथ मैंने भी इस ड्रोन को जहाँ जहाँ भी फ्लाई किया है कोई फ्रेम ऐसा नहीं होगा जिसमें आपको मशीनरी काम करती हुई नज़र ना आए। ये development का स्टेटस है overseas two, executive district two and Harmony Park block का, जिनके मैप्स अभी तक नहीं लॉन्च हुए। अभी एक और चीज़ जिसका कल मैंने रिकॉर्डिंग करते हुए कल यानी टेंथ ऑफ मार्च को आ, कुछ पार्ट मैंने नया ऑब्जर्व किया था, वो खैर उस तक मेरी एक्सेस नहीं थी, लेकिन मैं थोड़ी सी वीडियोस की मैं ट्राई करूँगा आने वाले दिनों में ड्रोन से बना के मैं अपलोड करूँ। न्यू टेक जो यूनिवर्सिटी है उसकी साइड पे प्रॉपर कमरे बनना शुरू हो गए हैं, नंबर वन। एंड नंबर टू, इस वीडियो के एंड वाले पार्ट में तकरीबन एंड के सात आठ मिनट या दस मिनट की वीडियो, जिसमें ओवर ये जो मोटरवे आपको नज़र आ रही है, इस मोटरवे की जो दूसरी साइड है जहाँ पे सोसाइटी ने अपने ऑफिस तो बनाए ही बनाए हैं, उससे ऑफिस से तकरीबन दो तीन सौ मीटर पीछे जाके काफ़ी बड़े एरिए में लैंड की ब्राउनिंग का काम किया, जो मोटरवे की दूसरी साइड पहाड़ों के बिल्कुल साथ है। बल्कि इनफैक्ट आपको थोड़ा सा पार्ट शायद अपर ब्रैकेट में नज़र भी आ रहा हो, लेकिन खैर एनी how इस वीडियो के एंडिंग पार्ट में वो वाला पार्ट मैं शामिल करूँगा। ये वाला पार्ट जो है मोटरवे से एडजस्टेंट, जो अगर आप मोटरवे से गुजरते हैं लेफ्ट साइड पर अगर आप देखें तो इस वाली साइड की आपको काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी मिलती है, क्योंकि ये वाला पार्ट जो है मोटरवे के बिल्कुल साथ एडजेसेंट है, तो यहाँ पे लेवलिंग आपको नज़र आती है और यहाँ पे तमाम रूम्स पे एफ डी एच लिखा नज़र आता है, जिसका मतलब है कि ये वाली land future development holdings acquire कर चुका है। And just for the record, ये मेरी फर्स्ट वीडियो है जिसमें मैंने एक पैंतालीस चालीस मिनट की वीडियो बनाई है या forty five minutes plus video है, जिसमें शुरू के सिर्फ पाँच छः मिनट में आपको ओवरसीज़ या जिस प्रीमिसेस की कॉमन वीडियोज़ हम बनाते हैं उसका बाकी सारे पार्ट में जितनी वीडियो में शामिल पार्ट है ये सारा उस लैंड का पार्ट है जिसकी अभी तक ना मैप है ना साइट पे कोई वीडियोज़ ज़्यादा बनती हैं। बट यहाँ पे जस्ट आपको दिखाने के लिए जिन लोगों ने बाय किया हुआ है plot overseas two executive district two and Harmony Park block में कि यहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस इस वक्त ऑन ग्राउंड क्या है। अभी मैं जो इसमें थर्ड पार्ट शामिल करूँगा, ये दो पॉइंट्स ऐसे थे जहाँ पे दो दो वीडियोस मैंने बनाई हैं जो एरियाज़ थे जिसको मैंने एक्सप्लेन कर दिया। पहला एरिया मैंने आपको मैप एक्सप्लेन कर दिया, दूसरा एरिया मैंने आपको फोर हंड्रेड फीट रोड के लेफ्ट साइड राइट साइड जहाँ पे गोल्फ कोर्स की बैक साइड बनती है उसका एक्सप्लेन कर दिया है। अभी थर्ड पार्ट में मैं कुछ Executive का एफ ब्लॉक वाली साइड से स्टार्ट करूँगा। Executive Block एफ जहाँ पे लेवलिंग का काम हो चुका है और काफ़ी हद तक मतलब वहाँ पे डेवलपमेंट तेज़ी से जारी है। एंड सेकेंडली उस पार्ट से आगे जहाँ पे एफ डी एच की लैंड आगे मोटरवे की साइड लेफ्ट साइड पर एक्वायर्ड है, जहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि जो स्पोर्ट डिस्ट्रिक्ट है या उसके साथ जो Executive डिस्ट्रिक्ट टू है उसकी प्रीमिसेस आएंगी, उसकी लैंड की वीडियो शामिल करूँगा। फॉर the time being जितनी आप ये आपको एक रोड का लेआउट प्लान बना हुआ नज़र आ रहा होगा, ये रोड जो है डायरेक्टली लीड करता है विद 400 फीट रोड के साथ अटैचमेंट है इस रोड की। और पीछे आपको जो ओवरहेड वाटर टैंक नज़र आ रहा है उस वाटर टैंक की जो एग्जैक्ट लोकेशन है वो है executive district one block B, जिसका पोजेशन रेडी है इस वक्त, जिसमें जो चाहे इंडिविजुअल जिनके प्लॉट्स हैं Executive वन ब्लॉक बी में वो पोजेशन अप्लाई करके वहाँ पे अपने घर की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। सेकंड पार्ट में भी नेक्स्ट पार्ट में शामिल करते हैं जी। इस पॉइंट के बाद जो थर्ड पॉइंट है जिसमें over executive district one block F और ब्लॉक एफ के साथ जो पीछे Executive डिस्ट्रिक्ट टू की लैंड आएगी जो मोटरवे के साथ एडजेसेंट होगी उस पार्ट की, उस बारे में ज़्यादा डिटेल्स एक्सप्लेन करूँगा कि हाँ वहाँ से आपको Executive वन का भी आइडिया हो जाएगा कि उसकी लैंड की डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है और Executive टू की लैंड का भी आपको आइडिया हो जाएगा कि वहाँ पर लैंड की डेवलपमेंट का स्टेटस इस वक्त ऑन ग्राउंड क्या है। इस वक्त जो आप स्क्रीन पे ग्राउंड फुटेज देख रहे हैं ये वही फोर हंड्रेड फीट रोड से अगर आप बैक साइड में मूव करते हैं तो यहाँ पे गवर्नमेंट रोड पुराना एक रास्ता बना हुआ है जिसको जो एक गांव है यहाँ पे मंदवाल, उसको कनेक्टिविटी मिलती है। यहाँ से एक राइट साइड पे रास्ता जाता है जो मंदवाल ब्रिज को मिलता है और लेफ्ट साइड पे आगे मंदवाल वाली साइड पे गाँव का रास्ता जाता है जिस पे अभी for the timing left side पे सारा जो एरिया है वो सारा राइट साइड पर लेफ्ट साइड पर जितना एरिया आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है ये लैंड फुली एक्वायर्ड और यहाँ पे आपको मशीनरी इनफैक्ट आप खुद इटसेल्फ ज़मीन पे देख सकते हैं। और यहाँ पे मशीनरी जो रेगुलर वर्किंग मशीनरी है वो अगर आप साइट पर विजिट करते हैं तो कॉमनली आपको नज़र आती है, जैसे अभी आपको इस वीडियो में नज़र आ रही है। इसके अलावा यहाँ पर लेफ्ट साइड पर मैं अभी ब्लॉक एफ Executive वन की तरफ जा रहा हूँ। ब्लॉक एफ वाली साइड पे जो लेफ्ट साइड पे जितनी लैंड है ये सारी block one executive district one block F की लैंड है और इसके राइट साइड वाली सारी Executive टू की लैंड है, जहाँ पे भी आगे मैं इनफैक्ट जितनी फुटेज शामिल करूँगा एरियल व्यू से उससे आपको काफ़ी हद तक क्लियर आइडिया मिल जाएगा कि मोटरवे के साथ साथ जो एरिया जिसकी अभी यहाँ पे जिसकी मैं अभी ये वीडियो शामिल कर रहा हूँ इस एरिया तक ग्राउंड एक्सेस नहीं पॉसिबल, क्योंकि ग्राउंड एक्सेस का यहाँ पे एक डायरेक्ट लिंक है विद the road या कच्चा रास्ता या कोई भी रास्ता, तो पहाड़ियों के ऊपर से ज़ाहिर सी बात है गाड़ी गुजर के नहीं जा सकती, तो एक कच्चा रास्ता होना चाहिए इस एरिया तक जाने के लिए। कच्चे रास्ते जो भी हैं वो आ, इस तरह के होने चाहिए कि वहाँ से एटलीस्ट गाड़ी गुजर सके। वैसे यहाँ पे जो हैवी मशीनरी मूव करती है तो उनके लिए जो रास्ते होते हैं वहाँ पे लट से पत्थर भी पड़े हों तो कोई मसला नहीं होता, लेकिन गाड़ी मूव करने के लिए वहाँ पे एक अच्छा आपको प्रॉपरली पाथ चाहिए होता है टुवर्ड्स that place. इसलिए वहाँ पे अभी प्रॉपरली वीडियोस नहीं बन पाएंगी, लेकिन आने वाले दिनों में इंशाल्लाह जब वहाँ पे एक प्रॉपर एक्सेस बन जाएगी, कच्चा रास्ता या जो भी रास्ता बन जाता है, जैसे मैं अभी आज की वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आने वाले दिनों में होपफुली उस पार्ट में मुझे एक्सेस मिल जाएगी, वहाँ तक एक रास्ता बन जाएगा, तो उसकी वीडियोज़ भी रेगुलरली आप देखेंगे ताकि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि हाँ यस अभी डेवलपमेंट का स्टेटस इस वक्त साइट पर ये है। अभी जो पार्ट आप स्क्रीन पे देख रहे हैं सारा पार्ट मोटरवे के साथ एडजस्टेंट है, मोस्ट प्रोबेबली Executive डिस्ट्रिक्ट टू की लैंड है और Executive डिस्ट्रिक्ट टू की लैंड के साथ अभी मैं आपको एक बोर्ड जूम करके दिखाता हूँ, नीचे जाके ड्रोन के नीचे करता हूँ। इस बोर्ड पर लिखा हुआ है a property of F D H L, यानी कि ये जितना एरिया आपको यहाँ पे अगर मैं थोड़ा एरिया भी काउंट करूँ तो बाईस सौ तेईस सौ कनाल एरिया है जिसकी इस वक्त लेवलिंग का काम मुकम्मल हो चुका है और जिसकी लेवलिंग का काम तो खैर मुकम्मल नहीं, लेकिन यहाँ पे ब्राउनिंग का काम मुकम्मल हो चुका है। लेकिन यहाँ पे जब आप साइट पर विजिट करते हैं तो आपको एक अच्छी तरह क्लियरली नज़र आता है कि यस ये लैंड है जहाँ पे अभी डेवलपमेंट काम हो रहा है। एटलीस्ट वहाँ पे मशीनरी आपको रेगुलर आप किसी वक्त पे विजिट करें। रिसेंटली एक मलिक साहब ने वीडियो पोस्ट की थी कि साइट पे इस वक्त ट्वेंटी फोर बाई सेवन यानी चौबीस घंटे आठ आठ घंटे की तीन शिफ्टों में काम चल रहा है। तो इस वक्त साइट पे रेगुलरली स्पीड से ट्वेंटी फोर बाई सेवन काम रूटीन से हो रहा है। ये है जिस पे बोर्ड पे लिखा है property of F D H L. F D H L stand for future development holdings private limited. तो ये जो लैंड है जो स्मार्ट सिटी कंपनी ओन करती है उसकी एक्वायर्ड लैंड है जो भी आप देख सकते हैं। Executive वन, ये राइट साइड सारा Executive वन ब्लॉक एफ वाली साइड है और इससे इस तरफ जो साइड है मोस्ट प्रोबेबली Executive टू या जो स्पोर्ट डिस्ट्रिक्ट बनेगा उस साइड की लैंड होगी। बहरहाल एनी how इसमें आने वाले दिनों में एक प्रॉपर जब मैप आएगा तो यहाँ तक प्रॉपर एक्सेस पॉसिबल होगी, तो इसकी फिर ज़्यादा वीडियो डिटेल से बन पाएंगी या इसकी कौन सी प्रीमिसेस हैं। पीछे इस वक्त आपको बैकग्राउंड में Executive Block बी के कुछ प्रीमिसेस नज़र आ रही होंगी ब्लॉक एफ से, और राइट साइड पे आपको वही जो कनेक्टिंग रोड है Executive का विद the four hundred feet road, और उसके लेफ्ट साइड पे आपको फोर हंड्रेड फीट रोड की कुछ प्रीमिसेस, और उससे लेफ्ट साइड पे आपको जो मंदवाल वाला रोड है और उसके लेफ्ट साइड पे overseas two and executive district two की प्रीमिसेस नज़र आ रही होंगी। इस वक्त साइड पर छोटा सा कैंप ऑफिस नज़र आ रहा होगा जहाँ पे कुछ मशीनरी भी खड़ी हुई नज़र आ रही है।
ये वो एरिया है, एक वक्त था कि जब यहाँ पे हम साइड पे आते थे तो यहाँ पे राइट साइड पे, लेफ़्ट साइड पे चारों तरफ सिर्फ ये जंगल और पहाड़ियाँ होती थी। यहाँ पे ज़मीन पे एक इंच पे भी काम नहीं हुआ था। और आज वही एरिया है कि जिसका मैं काउंट करूँ तो overseas two executive, overseas one executive district one से डबल प्रेमिसेस पे ब्राउनिंग का काम हो चुका है। इनफैक्ट बहुत सारे पार्ट ऐसे हैं जहाँ पे प्रॉपर कॉम्पैक्शन हो चुकी है और वहाँ पे मे बी रोड्स का लेआउट प्लान हो या मे बी प्लॉट्स का हो या मे बी कमर्शियल प्लॉट्स का हो, I don't know, क्योंकि अभी एग्जैक्ट का वही बात है कि मैप नहीं है तो मैं कोई मैप के बगैर कैसे आइडिया लगा सकता है। तो ये वाला एरिया जो है, जिस-, जितने भी आप अभी आपको, अ, इस वीडियो में रूम्स बने हुए नज़र आएंगे उन पे आपको एक कॉमन वर्ड लिखा नज़र आएगा एफ डी एच एल, यानी कि एफ डी एच मुराद आप पहले भी जानते हैं कि स्मार्ट सिटी के जिन लोगों ने मेंबर्स ने प्लॉट खरीदे हुए हैं, जिस अकाउंट में आप इंस्टॉलमेंट जमा करवाते हैं तो उसी कंपनी की ये वाली लैंड है। इसका मतलब सिर्फ ये है। बाकी इसमें आगे, अ, मोस्ट प्रॉब्ली अगले, अ, सात आठ मिनट की वीडियो में मैं कुछ एक पार्ट जिसकी मैं मेन हाईलाइट पॉइंट है वो पॉइंट बनता है इसका कि जिस पार्ट में, अ, मोटरवे की दूसरी तरफ जहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है, अभी साइट पे, अ, वहाँ तक एक्सेस मेरा नहीं ख्याल इससे पहले किसी ने वहाँ पे, अ, जाके वीडियो बनाई होगी उस पार्ट की। तो I was the first one जिसकी नज़र वहाँ पड़ी और उसके बाद मैंने ड्रोन को काफ़ी आगे तक लेके गया। लेकिन जब मैंने एक रूम पे लिखा हुआ एफ डी एच वहाँ पे भी देखा तो I thought कि यार यस, ये एक इस बात का निशानदेही करती है कि सोसाइटी ने मोटरवे की दूसरी तरफ भी लैंड की एक्वायरिंग पे काफ़ी ज़ोर दिया हुआ है। उसकी रीज़न ये है, कल को ये प्रोजेक्ट जब एक, अ, बड़ी इंटरचेंज बनाएगा मोटरवे के ऊपर, एम टू के ऊपर, तो मोटरवे की दोनों साइड जो होंगी वो स्मार्ट सिटी की प्रीमिसेस में अगर आता है तो उसका फ़ायदा स्मार्ट सिटी के रेजिडेंट्स को बहुत ज़्यादा होगा। इसकी वजह ये होगी कि एक तरफ लेट से कमर्शियल एक्टिविटी मूव कर जाती है और दूसरी तरफ कमर्शियल एक्टिविटी भी होती है प्लस रेजिडेंशियल एक्टिविटी भी होती है, तो मल्टीपल ऑप्शंस आ जाते हैं आपके पास कि जिन इंडिविजुअल्स ने प्लॉट्स लेने हैं तो उनके लिए रेजिडेंशियल ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिन इंडिविजुअल्स ने कमर्शियल एक्टिविटी में, अ, जिनमें ज़्यादा इंटरेस्ट है जैसे high rise building, apartments, shops या मॉल्स में, तो उनके लिए भी एक इक्वल अपॉर्चुनिटी होगी यहाँ पे साइट पे उन लोगों के लिए जिन्होंने यहाँ पे हाई राइज कमर्शियल में या जिन कंपनीज़ ने मेगा कमर्शियल बिल्ड करने में जिनका एक अपना, अ, मुकाम है, तो उन लोगों ने भी डेफिनेटली यहाँ पे उसी तरह उनके पास एक मौका होगा। बल्कि इनफैक्ट अभी भी आप साइट पे देखते हैं कि मैं <laughs> मशीनरी रेगुलर जिस तरह जहाँ पे भी साइट पे जा खड़े होंगे ना, आप ये नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि वहाँ पे कोई मशीनरी नहीं मूव कर रही है, मशीनरी काम नहीं कर रही। कम आपको इसलिए नज़र आती है कि एरिया बहुत ज़्यादा ओपन वास्ट एरिया है, खुला एरिया है, तो इसमें आपको मशीनरी नज़र ज़रूर आती है हर एक फ्रेम में, बट कम कम नज़र आती है। जिस तरह आपको ओवरसीज़ प्राइम मैंने एक्सप्लेन किया शुरू में कि थोड़े से एरिया में बहुत ज़्यादा मशीनरी नज़र आती है, उसकी वजह यह है कि वो उसको लॉन्च हुए थे अभी चार पाँच महीने हुए तो उसकी ब्राउनिंग का काम ज़ाहिर सी बात है स्पीड से सोसाइटी कर रही है कि सोसाइटी के फेस पे आते हैं वो चक्री रोड वाली साइड पे। तो चक्री रोड से अभी जो भी, आ, हम पिछले ढाई तीन साल से साइड पर विजिट कर रहे हैं, हमारे पास जो वाहिद ऑप्शन है स्मार्ट सिटी में जाने का वो चक्री रोड है। आने वाले दिनों में most probably mid of March expected था, बट वो पी डी एम के धरनों की वजह से वो इवेंट शायद पोस्टपोन हो गया है। टू वीक्स का साइट पे इवेंट होगा जिसमें प्रॉपर एक कच्चा रास्ता प्रोवाइड किया जाएगा मोटरवे से। जिन इंडिविजुअल्स ने साइट पे विजिट करना होगा आइंदा वो वही रास्ता यूज़ करेंगे, वो मोस्ट प्रोबेबली जो रास्ता होगा इस वीडियो के एंड में वो शामिल भी कर दूंगा। उस वाले पार्ट में जब जो भी रास्ता इंडिविजुअल मोटरवे से मेंबर्स उतर के नीचे आएंगे स्मार्ट सिटी में, तो इस बात की मुकम्मल निशानदेही हो जाएगी यस कि स्मार्ट सिटी का मोटरवे पे इंटरचेंज का अप्रूवल 100% कंप्लीट है। तो 100% कंप्लीट इंटरचेंज अप्रूवल के साथ स्मार्ट सिटी एक वाहिद इस्लामाबाद रावलपिंडी की प्रीमिसेस में उस तरह का प्रोजेक्ट बन जाएगा जिसके पास अपना ज़ाती इंटरचेंज भी होगा और साथ रिंग रोड की एक्सेस भी होगी, जिसमें सबसे बड़ा पॉइंट जो है मूरत का है। इसके अलावा रिंग रोड में एक नई चेंजेस भी जो सुनने में आ रही हैं वो ये है कि मोटरवे के अलावा सोसाइटीज़ पे जो रिंग रोड के अप्रूवल में चार इंटरचेंज अप्रूव हुए हैं और बाकी जितने इंटरचेंजेस बनेंगे वो सोसाइटी के अपने खर्च पे बनेंगे। यानी जिन सोसाइटीज़ का मोटरवे के साथ इंटर सॉरी रिंग रोड के साथ लिंक है वो अपने इंटरचेंज खुद बनाएंगे। इनिशियली अभी तक किसी कंपनी, किसी सोसाइटी ने अभी तक कोई इंटरचेंज का अप्रूवल का नहीं आ, सुनने में आया कि हाँ ये वाली सोसाइटीज़ इंटरचेंज का अप्रूवल ले रही हैं, इस तरह अप्रूवल ले रही हैं। और रही बात रिंग रोड की, तो रिंग रोड में मुसलसल इतने चेंजेस आ चुके हैं कि कोई भी चीज़ प्रेडिक्ट करना अब लगता है कि मतलब आज प्रेडिक्ट करूँगा तो कल गलत हो जाएगी। तो इतने चेंजेस के बाद अब लेट से आने वाले दिनों में इंटरचेंज का कोई एग्जैक्ट जब रिंग रोड पे काम शुरू होगा, जो सुनने में आ रहा है कि अप्रैल 2021 में स्टार्ट हो जाएगा काम इंटरचेंज सॉरी रिंग रोड का प्रॉपरली। जब रिंग रोड का काम स्टार्ट होगा तो उसके बाद प्रॉपरली फिर मुख्तलिफ सोसाइटीज़ का भी लेआउट प्लान सामने आना शुरू हो जाएगा जिनकी इंटरचेंजेस के साथ लैंड है, प्रीमिसेस हैं। तो जैसे बहरिया का सुनने में आ रहा है, जैसे स्मार्ट सिटी का सुनने में आ रहा है कि दो इंटरचेंजेस ज़ाहिर सी बात अपने ये बनाएंगे। इस तरह डिफरेंट सोसाइटीज़ होंगी जो अपने इंटरचेंजेस बनाएंगे। बाकी जो रिंग रोड का इंटरचेंज मोटरवे के ऊपर बनना है उसकी स्मार्ट सिटी से एक्सेस वैसे बड़ी करीब है। Block F overseas one block F से सामने वाली साइड पे जो लैंड है वो सोसाइटी ने ऑफर की है फॉर थीम पार्क, आरडीए को ऑफर किया है। 200 एकर्स लैंड I guess या इससे ज़्यादा प्लस माइनस लैंड है जो ऑफर की गई है। इसमें जब थीम पार्क बनेगा तो उससे डायरेक्ट कनेक्टिविटी जो overseas one block F block E के रेजिडेंट्स या इससे सराउंडिंग जितने ब्लॉक्स हैं उनके रेजिडेंट्स को एक डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिल जाएगी with the main ring road interchange, और उस इंटरचेंज से डायरेक्टली मोटरवे पे एक्सेस करना बाकी तमाम ब्लॉक्स की निस्बत ज़्यादा आसान होगा। Even comparison to overseas one, overseas two and executive two भी ब्लॉक वन, ब्लॉक वन में ब्लॉक एफ और ब्लॉक ई के जो रेजिडेंट्स होंगे उनके लिए ईजी कनेक्टिविटी हो जाएगी with the ring road and motorway. अभी इस पॉइंट से अगर थर्ड पॉइंट की तरफ स्टार्ट करते हैं, जो लास्ट पॉइंट है, ये जो अभी आप स्क्रीन फुटेज देख रहे हैं ये एक मंदवाल ब्रिज से मंदवाल गांव की तरफ कनेक्टिंग रोड है, छोटा सा रोड है। तो इस पर अगर आप जाएँ तो बीच बीच में आपको कुछ आपको घर भी बने नज़र आते हैं, लेकिन अभी इस एरिया में सोसाइटी ने कुछ पार्ट में ब्राउनिंग का काम भी कर रखा है। लेकिन जो मेन इसमें इंटरेस्टिंग पॉइंट है वो इस ब्रिज से दूसरी तरफ की जो लैंड है उसकी एक्वायरिंग है। ये जो आपको वाइट कलर का रूम बना हुआ नज़र आ रहा है, मैं ड्रोन से फ्लाई करूँगा तो आपको क्लियर नज़र आएगा। ये मोटरवे की दूसरी साइड पे हम आ गए हैं और मोटरवे की दूसरी साइड पे जो कुछ ऑफिसेज बने हुए हैं, कुछ रूम्स बने हुए हैं। ऑफिसेज जो बने हुए हैं वहाँ पर ज़ाहिर सी बात है कि ऑफिशियल स्टाफ काम करता है। जो रूम्स बने हुए हैं वाइट कलर के, जिस पे आप एफ डी एच लिखा नज़र भी आएगा आपको, वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह होते हैं। इस पार्ट को देखें तो ये मोटरवे की दूसरी तरफ का पार्ट है और यहाँ पे ब्राउनिंग का काम भी Within last three months two months यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है। और ये रूम्स कब बने हैं किसी को आइडिया नहीं, क्योंकि यहाँ पे किसी ने ऐसा सच विज़िट भी नहीं किया था। अभी जब विज़िट शुरू हुए हैं यहाँ पे, मतलब आ, मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी इस एरिया की, अब दूसरी वीडियो ये, लेकिन इस पार्ट से पीछे की वीडियो किसी इंडिविजुअल ने अभी तक नहीं बनाई, इंक्लूडिंग मी। तो अभी इस पार्ट से आपको आइडिया मिल जाएगा कि मोटरवे की जो दूसरी साइड की लैंड है वो सोसाइटी के पास भी किस तरह से एक्वायर्ड है और उस लैंड पे भी ब्राउनिंग का काम ऑलरेडी हो चुका है। तो ये जिन लोगों ने स्मार्ट सिटी में आज से पहले प्रॉपर्टी एक्वायर कर ली है उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी खबर है कि उनकी प्रॉपर्टी के साथ मोटरवे की दोनों साइड्स पे उनकी प्रॉपर्टी के ज़ाहिर सी बात है रेज़ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं। वो पीछे आपको एक छोटा सा रूम भी नज़र आ रहा होगा और साथ कुछ ब्राउनिंग भी नज़र आ रही होगी। तो ये वाला जो सारा पार्ट बनता है ये मोटरवे की दूसरी तरफ का पार्ट है और इस पार्ट में अभी डेवलपमेंट का स्टेटस जिस भी इंडिविजुअल ने साइट पर विजिट करना है वो जाके इट सेल्फ देख सकता है कि यहाँ पे अभी इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। यहाँ पर डेवलपमेंट काफ़ी ज़्यादा बड़ी आप लैंड कह सकते हैं, एटलीस्ट दो तीन सौ कनाल या चार सौ कनाल तो होगी, जो एक इतने रैंडम जगह पे आके जिसमें अभी तक सोसाइटी ने कुछ भी प्लान नहीं किया, कुछ भी अनाउंस नहीं किया, कुछ भी लॉन्च नहीं किया, कोई मैप्स लॉन्च नहीं किए, फिर भी यहाँ पे डेवलपमेंट अभी आपके सामने है। ऑन ग्राउंड स्टेटस ये जितना डेवलपमेंट का है ये कोई भी इंडिविजुअल जो अपने ओन पे, मैंने इस वीडियो में तमाम रास्ते यानी ग्राउंड फुटेज भी शामिल की है ताकि अगर आप उसको पूरी वीडियो को फॉलो करेंगे एंड तक तो आपको काफ़ी हद तक अच्छा आइडिया मिल जाएगा किस रास्ते से स्मार्ट सिटी में जाया जा सकता है। तो ये वाला एरिया आप देख सकते हैं मोटरवे की दूसरी तरफ, मोटरवे की प्रीमिसेस से तकरीबन स्टार्ट से लेके पाँच छः सौ मीटर पीछे तक ये जितनी प्रीमिसेस आपको नज़र आ रही हैं जिस पे आपको रूम पे लिखा हुआ एफ डी एच नज़र आ रहा है। अभी सोसाइटी ने तो इस तरफ का मैप भी लॉन्च नहीं किया, लेकिन यहाँ पे लैंड की एक्वायरिंग काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से जारी है और फ्यूचर में जो यहाँ डेवलपमेंट्स होंगी वो इंशाल्लाह मैं आपको वीडियोस की मदद से आने वाले दिनों में एक्सप्लेन करता रहूँगा। इस पूरी वीडियो में मैंने ट्राई किया कि जितनी ओवरऑल लैंड ब्राउनिंग हो गई है, इवन दो जिनके मैप्स हैं या नहीं हैं, इनिशियल के छः सात मिनट्स के अलावा उनके ज़ाहिर सी बात है मैप्स हैं। Overseas one, lake view heights, lake view heights का वैसे मैप नहीं है, लेकिन बाकी जितने एरिया की मैंने अभी आपको इस वीडियो में जितनी फुटेज शामिल किया है मोस्टली वो वो वाला पार्ट है जिसका अभी तक सोसाइटी ने मैप लॉन्च नहीं किया। जब आने वाले दिनों में इनके मैप्स लॉन्च होंगे तो इनके बारे में ज़्यादा डिटेल्स वीडियो बनाना, ज़्यादा आसानी से वीडियो बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। सो व्यूअर्स, ये थी आज की वीडियो जिसमें मैंने ट्राई किया कि एक्सप्लेन कर सकूँ आप लोगों को कि इस वक्त साइट पे डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि मोटरवे की जो इंटरचेंज की अप्रूवल है उसका एक्सपेक्टेड है कि मिड ऑफ मार्च में जब बताया था, लेकिन पी डी एम के वो इजलास धरनों की वजह से उसको शायद पोस्टपोन कर दिया जाए आगे ईद से टेन डेज़, ईद चांद रात से शुरू होकर अगले दो हफ्ते तक ईद के वो इवेंट साइट पे शायद हो। अभी इसकी एग्जैक्ट डेट्स नहीं आई, एक्सपेक्टेड था मार्च मिड में आ जाएंगी और इंटरचेंज का रास्ता जो कच्चा रास्ता है वो भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लेकिन आने वाले दिनों में जो भी अपडेट होगी स्मार्ट सिटी के हवाले से इंशाल्लाह मैं आपको वीडियोज़ की मदद से कंप्लीटली एक्सप्लेन करता रहूँगा। ये थी आज की वीडियो। अगर आपको स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, plus nine two three four five double nine double nine double eight one. इसके अलावा अगर आपको स्मार्ट सिटी में के हवाले से वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।